तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या 12th की क्लास PCB से पास करने के बाद क्या जो DMRD का जो कोर्स है उसे किया जा सकता है के नहीं तो हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हूँ एजुकेशनल वर्डस्टर चैनल तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ DMRD कोर्स के बारे में तो DMRD का मतलब होता है Diploma in Medical Radio Diagnosis और दोस्तो अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको जहे जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन कौन से कोर्स होते हैं तो मैंने उन वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया ह आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियो को भी जरूर देखिएगा तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं तो आप मेंसे कई स्टूरेंट्स का दोस्तों जे डाउट होता है कि कैन आई डू DMRD कोर्स आफ्टर 12th PCB जानि 12th की क्लास PCB से पास करने के बाद आप जो DMRD का जो कोर्स है उसे आप नहीं कर सकते अगर मैं आपसे DMRD कोर्स का eligibility criteria आपसे मैं discuss करूं तो eligibility criteria दोस्तों जाय कहता है कि आपको जो MBBS की जो डिगरी है उसे आपको पास करनी पड़ेगी तो जैसा कि आपको पता है कि 12th pass PCB स्टूरेंट्स होता है वो MBBS की डिगरी कर सकता है तो MBBS की डिगरी को पूरा करने के बाद ही वह DMRD कोर्स के लिए eligible होता है तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे DMRD कोर्स के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में discuss किया है मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के मादम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्त हुई होगी और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट वॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सस के बारे में वीडियो उस मिल जाएंगी आपने वांजा कर भी देख सकते हो तो अंत में दोस्तों अभी आपको जै वीडियो कैसी लगी अगर आपको जै वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना धन्यवाद